तो आप लोग को कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, कोई डाउट?
सर ये पितृसत्ता क्या होती है? लास्ट टाइम जो तीन बार आई इस मेंस में आ गई।
अच्छा, पितृसत्ता पैट्रियार्की जिसको कहते हैं, जिसमें जो एक फैमिली का हेड, पैट्रियार्कल फैमिली कहते हैं, जिसमें एक फैमिली का हेड पुरुष होता है और उस पुरुष की आयु उस फैमिली में सबसे ज्यादा होती है। तो एक जो सबॉर्डिनेशन है, ये फेमिनिज्म में कॉन्सेप्ट आता है, patriarchy is the mainly mainly responsible for bad condition of women. जो है uh, पितृ प्रधान जो फैमिली है उसके कारण से ही महिलाओं की स्थिति खराब है। उनको पहले से ही सिखाया जाता है you focus on your personal life not professional life, focus on personal relation not professional success. और जैसे एक फैमिली में उनको दिखाया बताया जाता है कि पराया धन है और वंश आगे पुत्र बढ़ाएगा, पुत्री नहीं। और एक सबॉर्डिनेशन है एज वाइज, एक है जेंडर वाइज। तो जेंडर इनइक्वालिटी में ये यूज किया था पैट्रियार्की। समझ में आ गया? आर्की मीन्स होता है रूल, पैट्री मीन्स होता है father, father's rule is patriarchy, father's rule in a family. हाँ पूछिए। सेल्फ रूल, हाँ देखिए सेल्फ स्वराज जो है, स्वराज का सबसे पहला इस्तेमाल जो है वो दयानंद सरस्वती ने किया था। इसका लिटरल मीनिंग तो होता है सेल्फ रूल, सेल्फ रूल। और गांधी से पहले तक इसका मीनिंग था rule of self, rule of self यानी स्वयं का शासन। लेकिन गांधी ने इसको नया आयाम दिया। गांधी ने कहा स्वराज का मतलब rule over self, rule over self यानी अपने पर शासन करना, यानी अपने आप को नियंत्रित करना, यानी अपने आप को अनुशासित स्वयं करना, यानी अपनी ग्रीड को खत्म करना, नीड को कम करना। इंसान स्वार्थी क्यों है? क्योंकि उसके ग्रीड बहुत ज्यादा है, कभी पूरे ही नहीं होते, और नीड्स भी बहुत ज्यादा है। तो अगर ending the greed, minimising the needs is the best way to become selfless. तो गांधी ने कहा रूल ओवर सेल्फ, अपने आप पर शासन करना। स्वराज शब्द का सबसे पहला इस्तेमाल दयानंद सरस्वती ने किया, जो आर्य समाज के थे। आर्य समाज 1875 में बना। इसका इस्तेमाल 1885 टू 1905 मॉडरेट नेशनलिज्म में भी प्रयोग किया गया। इसका इस्तेमाल जब स्वदेशी एंड बायकॉट आंदोलन में किया गया तो इसका इस्तेमाल और व्यापक रूप में किया गया।
कि स्वराज का मतलब ये नहीं कि सेल्फ रूल होगा under benevolent guidance of British, only titular headship of British, सिर्फ क्वीन जो है औपचारिक मुखिया रहेंगी। इससे पहले वो बोल रहे थे कि क्वीन जो है व्यवहारिक मुखिया भी रहेंगी, ये कह रहे हैं सिर्फ नहीं औपचारिक मुखिया। फिर होम रूल लीग मूवमेंट 1916 से 17 चला, उसमें भी स्वराज की मांग उठी, एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक। 1920 में गांधी ने कहा स्वराज इन वन ईयर, एक साल में स्वराज। 1929 में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का रिजोल्यूशन पास किया लाहौर सेशन में। पूर्ण स्वराज मतलब पूरी तरह से आजादी, कोई ब्रिटिश से संबंध नहीं, कोई टिटुलर, कोई टिटुलर हेडशिप नहीं, रानी से कोई मतलब नहीं। तो ये स्वराज का इस्तेमाल किया गया है। ये स्वराज 1917 में मोंटेगो अगस्त अनाउंसमेंट में ही माना गया कि ब्रिटिश का भारत में ऑब्जेक्टिव है स्वराज का स्थापना। इस तरह से स्वराज शब्द बहुत ही वेग वे, वे में यूज किया गया है। स्वराज जैसे अरविंदो घोष के लिए था, स्वराज का मतलब था इंडिपेंडेंस, लेकिन बाकियों के लिए स्वराज का मतलब था ब्रिटिश क्वीन के अधीन स्वशासन। पूर्ण स्वराज तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस। फिर डोमिनियन स्टेटस जब मिला तो उसको कहा गया स्वराज मिल गया, लेकिन कंप्लीट इंडिपेंडेंस तब मिला जब हमारा संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950। समझ में आ गया स्वराज शब्द? पूरे स्वराज शब्द की सर्जरी हो गई, जल्दी में सर्जरी हो गई, जहां से शुरुआत हुआ वहां से अब तक। समझ में आ गया पूरी बात? ये एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, पॉलिटिकल थ्योरी ऑफ एनसीईआरटी, कि गांधी के लिए स्वराज का मतलब सिर्फ रूल ऑफ सेल्फ नहीं था, प्राइमरली रूल ओवर सेल्फ था, कि हम अपने आप पर शासन करें, हम अपने, अपने आप को नियंत्रित करें, हम अपने आप को ही संयमित करें, हम अपने आप के ही ग्रीड को, भूख को खत्म करें, और हम अपने आप की ही जरूरतों को कम से कम कर दें, तो हमें स्वार्थी होने की जरूरत ही नहीं है। सोक्रेट्स भी जाते थे किसी दुकान में, तो दुकान वाला कहता था कि अब आप क्या चाहते हैं, तो वो बोलते थे no, I have not come to buy anything, I have just come to see what are the things that I can do without. मैं कुछ खरीदने नहीं आया हूं, मैं देखने आया हूं कि किन किन चीजों के बिना मेरा काम चल जाएगा। पंखा कोई जरूरत नहीं है, हवा है ना, लाइट थोड़ा खिड़की खोल देंगे लाइट आ जाएगी ना, ठीक। अच्छा, इतना ब-, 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 बहुत शाही खाना ऐसा नहीं, तो सिंपल रोटी से भी काम चल जाएगा। तो वो कहते थे कि स्वार्थ खत्म करने का तरीका, स्वार्थ नहीं होना चाहिए तो सभी लोग बोलते हैं, लेकिन महान लोग बताते हैं कैसे नहीं होना चाहिए।
ऐसे बोलने के लिए तो कोई भी कुछ भी बोल देगा। भारत को सुपर पावर बनना चाहिए, सबको अच्छा होना चाहिए, सबको नैतिक होना चाहिए, स्वार्थ को दूर करना चाहिए, लोभ लालच से दूर होना चाहिए, <laughs> सब होना चाहिए, होना चाहिए, होना चाहिए, कैसे होंगे? रास्ता कौन बताएगा? तो सोक्रेट्स और गांधी जैसे लोग बोलेंगे कि नहीं, minimising the needs, ending the greed is the best way to become selfless. समझ में आ गया? आगे बढ़े हम लोग फिर, या और कोई क्वेश्चन? चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोगों ने फंडामेंटल राइट्स कर लिया है, तो फंडामेंटल राइट्स से फिर डीपीएसपी में जाने से पहले जो सबसे ज्यादा कोर्ट केसेस हुए हैं भारत में वो प्रॉपर्टी को लेके हुए हैं, सबसे ज्यादा, क्योंकि जान से भी ज्यादा कई लोगों को उनकी प्रॉपर्टी होती है, नहीं? और तो प्रॉपर्टी चाहे वो जमींदार हो, चाहे स्टेट ओनर हो, चाहे बैंक ओनर्स हो, चाहे कोल माइन ओनर्स हो, चाहे अदर माइंस ओनर्स हो, चाहे राजे रजवाड़े हों, प्रॉपर्टी छोड़ने में जितना कष्ट उनको जैसे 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 ही उतना ही कष्ट हो रहा है जैसे आत्मा शरीर को छोड़ के जा रही हो, नहीं? तो इसी के कारण सबसे ज्यादा केसेस भी आए हैं और एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आजादी के बाद मैं उन सब केसेस को डिस्कस कर रहा हूं। अभी डीपीएसपी नहीं पढ़े, लेकिन आर्टिकल 39 सिर्फ मैं बता दूं। अभी डीपीएसपी राज्य के नीति नहीं सकता तो आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप लोग जान लीजिए फॉर द टाइम बीइंग 39 क्या कहता है। मैं 39 की बार बार चर्चा कर चुका हूं। 39 सरकार का फेवरेट आर्टिकल है, equitable distribution of wealth and resources. Equitable Hindi में लिख लीजिए, संपत्ति और संसाधनों का समानोत्तर वितरण, equitable distribution of resources, distribution of wealth and resources. समान वितरण तो कभी संभव है ना, ना होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? जो दिन रात काम करे और जो दिन रात सोए रहे, सब में बराबर संपत्ति होना चाहिए, तो होना भी नहीं चाहिए और है भी नहीं। लेकिन जहां तक संभव हो उस खाई को कम ला करना है। अमीरों पे टैक्स, गरीबों को सब्सिडी, इसीलिए तो करते हैं। सरकार का गरीबी हटाओ का योजना, बीस सूत्री कार्यक्रम, या एम नरेगा, इंदिरा आवास Yojana, digital India, stand up India, सब किस लिए? गरीबों के लिए। गांव, गरीब, किसान, मजदूर, नीचे कम, कम, कमजोर वर्ग, इन सब की वकालत सरकार हमेशा करती है। क्यों करती है? सिर्फ नैतिक कारणों से या राजनीतिक कारणों से भी?
राजनीतिक भी और नैतिक भी। संख्या बल किसकी भारी है? गरीबों की, अमीरी कोई? और सबका वोट एक है। तो अगर आप कहेंगे हमारी पार्टी सिर्फ अमीरों की पार्टी है, हमारा गरीबों से कोई मतलब नहीं, जमानत जब्त हो जाएगी। लेकिन आप क्या कहेंगे? हमारी पार्टी गरीबों की पार्टी है, हम सिर्फ गरीबों के लिए काम करते हैं। गरीब तो आराम से सो जाएगा और अमीर की नान नींद उड़ जाएगी। तो फिर संख्या बल में जो मजबूत होंगे तो आपको जनादेश देंगे, चाहे इंदिरा गांधी का गरीबी हटाओ हो, चाहे मोदी का गरीबी और अमीरी का वर्षन हो। सभी सरकारों में एक समरूपता देखने को मिलती है, क्योंकि सरकार कोई भी हो, लीडर कोई भी हो, आइडियोलॉजी कोई भी हो, संविधान एक ही है और सबको संविधान से चलना है। संविधान कह रहा है, अनुच्छेद उनचालीस कह रहा है कि संपत्ति का, संसाधनों का जहां तक संभव हो, यथासंभव समानोत्तर वितरण हो। अब हिंदी ठीक है ना, समझ में आ रहा है ना? तो संपत्ति का वितरण समानोत्तर हो। तो इसी को लागू करने के लिए सारी चीजें आजादी के बाद की जाएंगी। आजादी तो मिल गई, तिरंगा तो फहरा दिए, माउंटबेटन की जगह नेहरू तो बन गए चीफ एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर। मतलब गरीबों का क्या, दलितों का क्या, किसानों का क्या, भूमिहीन मजदूरों का क्या? उनके लिए तो वही दिन कल भी था, आज भी है। तिरंगा फहरा देने से उनको जमीन तो नहीं मिल गई, तिरंगा फहरा देने से उनकी गरीबी तो नहीं मिट गई। तो उनको बहुत आशा थी कि अब हमारी राष्ट्रीय सरकार आई है, अब हमारे लिए कुछ तो करेगी। आजादी सिर्फ नेहरू के लिए, आजादी सिर्फ कुछ चुनिंदा नेताओं के लिए जो मंत्री बन गए, या मासेज के लिए? मासेज के लिए। तो ये कितना दबाव था, इसके कारण शुरुआत में विनोबा भावे ने भूदान ग्रामदान आंदोलन चलाया कि जमींदारों, सर्वोदय, सबका उदय तभी होगा जब आप पिछले पापों को धो सकेंगे अपना संपत्ति दान करके। और इनका उत्थान तो कभी हुआ ही नहीं था, ये इनका भी उत्थान हो जाएगा, सबका उदय होगा। उन्होंने भूदान ग्राम आंदोलन चलाया, सफल रहा या विफल रहा? भारी विफलता मिला। जमींदार बोलेंगे हाँ हाँ हमारा हृदय परिवर्तन हो गया, ये लीजिए सरप्लस लैंड, ये लीजिए भूमिहीन मजदूर, भूमिहीन मजदूरों को हम दे देंगे, मान लेंगे वो? पूरी तरह से विफल हो गया। तब एक और केस आया, एक तो भूमि आंदोलन विफल हो गया, और एक 1927 का मद्रास प्रेसिडेंसी का गवर्नमेंट ऑर्डर था रिजर्वेशन को लेके, reservation for socially and educationally बैकवर्ड सेक्शंस, पिछड़े वर्गों के लिए शैक्षणिक और सामाजिक आधार पर आरक्षण। तो यह चैलेंज किया गया, सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया, रिजर्वेशन की गवर्नमेंट ऑर्डर को। पिछड़े सामाजिक रूप से और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण, सामाजिक तथा शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को आरक्षण, सामाजिक तथा शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को आरक्षण। <clears throat> तो इसको चैलेंज किया गया किस केस में? चंपकम दोराई राजन केस। चंपकम दोराई राजन ने कहा कि यह क्या है, जब आर्टिकल 15 कह रहा है कि नागरिकों के बीच में जाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेंगे, तो मद्रास प्रेसिडेंसी ने जाति के आधार पर जो सामाजिक पिछड़ापन घोषित किया है उसके आधार पर जो आरक्षण दिया वो गलत है, यह अनुच्छेद 15 का उल्लंघन है। सुप्रीम कोर्ट ने यह बात मान ली और nullified government order on reservation, यानी जो सरकारी आदेश था आरक्षण पे उसको उन्होंने रद्द कर दिया। किस आधार पे? अनुच्छेद 15 का वायलेशन, वायलेशन ऑफ आर्टिकल 15। ये कहा कि अनुच्छेद 15 का इसमें उल्लंघन हुआ है और मूल अधिकारों का उल्लंघन हुआ है। सरकार ने कहा कि नहीं, जो पिछड़े वर्ग हैं उनको उत्थान के लिए हम कर रहे हैं अनुच्छेद उनचालीस के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, अगर मूल अधिकार और भाग 4 यानी भाग 3 और भाग टा-, 4 में प्राथमिकता देनी हो तो किसकी प्राथमिकता होगी? फंडामेंटल राइट्स की, यानी भाग 3 की। भाग 3 भाग 4 से ऊपर है और इसको वरीयता मिलेगी, इसीलिए आरक्षण का प्रावधान रद्द किया जाता है। आरक्षण का प्रावधान रद्द किया जाता है। तो नेहरू सरकार पे बहुत दोहरा दबाव था, एक भूमिहीन मजदूरों का और एक पिछड़े वर्गों का।